नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel GS everyday में। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं चौंसठवीं बीपीएससी का जो फाइनल रिजल्ट आने वाला है उसके बारे में, और साथ ही साथ हम लोग बात करेंगे 10+2 रिजल्ट के रिगार्डिंग भी। तो दोस्तों, इस वीडियो को शुरू से लेकर के अंत तक देखिएगा, और अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ ही ऑल बेल आइकन जरूर दबा लेना, ताकि ऐसे ही इन्फॉर्मेशन आपको समय समय पर मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों, बिना वक्त के बारे हम लोग शुरुआत करते हैं वीडियो की, और जो इन्फॉर्मेशन है सिक्सटी फोर्थ बीपीएससी के फाइनल रिजल्ट को लेकर के जो बहुत सारी आर्टिकलें थी कि ये 26 तारीख को आएगी या 27 मई को आएगी या कब आना है, उसके रिगार्डिंग एक कंक्रीट इन्फॉर्मेशन भी देंगे हम आप लोग। ठीक है दोस्तों, तो बने रहे चैनल पर। चलिए शुरुआत करते हैं दोस्तों। बड़ी ही त्रासदी से अभी गुजर रहे हैं, जो कोरोना का जो एक कोरोना काल चल रहा है, बहुत बड़ी त्रासदी है। ऐस इस त्रासदी में बहुत लोगों ने बहुत अपनों को खोया है। और तो चलिए दोस्तों देखते हैं कि जैसे देखिए दोस्तों, सिक्सटी फोर्थ बीपीएससी का जो फाइनल रिजल्ट आने वाला है वो रिजल्ट ऐसे ही नहीं आ रही है, वो रिजल्ट आने में भी बहुत टाइम लग चुका है। हालांकि इसके रिगार्डिंग इस रिजल्ट के लिए बहुत सारे स्टूडेंट्स ने मिल करके सिक्सटी फोर्थ बीपीएससी का रिजल्ट के उसके लिए प्रेशर ग्रुप भी बनाया। साथ ही साथ है सो ट्विटर पे भी जा करके बहुत सारे है सो ट्विटर हैंडल पर ट्विटर किए गए हैं, तब जा करके फाइनली है सो अब एक रिजल्ट का टाइम आया है। हालांकि इसमें भी धीरे धीरे डिले हो रही है, और डिले होने का एक सबसे बड़ा महत्वपूर्ण कारण जो रहा, ये जो कारण है कि आपको जो कोरोना काल आ गया है, कोरोना की जो त्रासदी है, जिसकी वजह से है सो वहाँ कर्मचारियों की भी बहुत सारी है सो कमियाँ पाई गई है, जिसकी वजह से है सो ये रिजल्ट में डिले हो रहा है। हालांकि देखिए बहुत सारे ग्रुप पे बहुत तरह तरह के मैसेज वायरल हो रहे थे, जैसा कि ये मैसेज देख सकते हैं कि चौंसठवीं बीपीएससी का अंतिम परिणाम है सो 26 मई को आने की संभावना है। शुभकामनाएं और आशीर्वाद। देखिए, और यहाँ पर इन्होंने बता भी दिया था कि चार सौ छियासी है सो ये फाइनल मेंस का कट ऑफ गया है और मेरिट है सो पाँच सौ उनहत्तर पे बना है। हालांकि देखिए ये तो इन्फॉर्मेशन सही नहीं रही, हालांकि ये 26 तारीख तो बीत चुका है। और चलिए, और आगे इस तरीके से है सो बहुत सारे अपडेट आपको मिले होंगे बहुत तरह से, मैं किसी का नाम नहीं रिवील कर रहा हूँ। जैसे देखिए 26 मई का ये एक सर का रिव्यू है कि 29 तारीख को आने की प्रबल संभावना है। देखिए दोस्तों, अब 29 तारीख को आएगा या 1 तारीख को आएगा, इसके रिगार्डिंग ये बता पाना एग्जैक्ट किसी के लिए है सो मुश्किल हो सकता है। ऐसा नहीं है कि हाँ मतलब बहुत सारे लोग कह भी रहे होंगे कि आ, कि मतलब ये रिज़ल्ट आना चाहिए था, अभी तक नहीं आया, क्यों नहीं आया। तो इसके रिगार्डिंग है सो आयोग ने भी स्पष्टीकरण दे दिया है, चूँकि जो वायरल इस तरह के न्यूज़ बहुत सारे आपको मिल रहे होंगे, ठीक है। और देखिए इसके रिगार्डिंग मैं एक आपको ऑडियो भी सुनाता हूँ कि एक मोहतरमा जी ने है सो किस तरीके से आयोग में फ़ोन करके पूछा और उनके एवज में उनको क्या जवाब मिला है। चलिए मैं उसको भी सुना देता हूँ आपको।
हेलो।
हेलो।
हाँ।
हेलो सर सर हम पटना से बात कर रहे हैं।
जी।
सर वो सिक्सटी फोर्थ का रिज़ल्ट फाइनल फाइनल रिज़ल्ट कब तक आएगा?
वेबसाइट देखिए वेबसाइट चेक करते रहिए।
सर देखिए ना बहुत टाइम हो गया है सर प्लीज़ बता दीजिए ना कब तक आएगा सर रिज़ल्ट प्लीज़ सर।
अरे आप लोग क्यों मतलब कंटिन्यू इतना देर से फ़ोन आ रहा है अभी देख रहे हैं लॉकडाउन चल रहा है सब कुछ चल रहा है अभी लोग कम आ रहे हैं। देखते रहिए वेबसाइट देखते रहिए क्या दिक्कत है आप लोग को?
हाँ। हाँ सर वो तो है वो तो समझ रहे वो तो चेक करते ही है सर लेकिन बहुत टाइम हो गया ना सर प्लीज़ बता दीजिए ना सर कब तक आएगा।
ठीक है देखते रहिए इसमें ठीक है देखते रहिए।
प्लीज़ सर आपको तो कुछ तो हिंट होगा ना सर प्लीज़ बता दीजिए।
ठीक है देखते रहिए इसमें इस महीने के लास्ट तक आ जाएगा ठीक है सत्ताईस तक उम्मीद है कि आ जाएगा ठीक है।
अच्छा सर ठीक है सर थैंक यू सर.
तो इस तरीके से इन सारे बातों को सुनने के बाद आपको ये स्पष्ट हो गया होगा कि मई लास्ट तक तो कम से कम रिजल्ट आ ही जाएगा। ठीक है दोस्तों, लेकिन इसके रिगार्डिंग जो स्पष्टीकरण आया है आयोग की तरफ से, आप देख सकते हैं एक प्रेस विज्ञप्ति है सो जारी की गई है चौसठवीं संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा के रिगार्डिंग। देखिए दोस्तों कि परीक्षा का अंतिम परीक्षा फल घोषित करने के संबंध में सोशल मीडिया पर है सो अनेक प्रकार की भ्रामक खबरें है सो प्रसारित की जा रही है। इस संबंध में स्पष्ट कहना है कि परीक्षा फल तैयार करने की प्रक्रिया जारी है, ठीक है, एवं अंतिम परीक्षा फल जो है जून माह के प्रथम सप्ताह में आएगी। हालाँकि आयोग ने ये स्पष्ट है सो कह दिया है। देखिए 26 तारीख आज का ही ये न्यूज़ है एग्जैक्ट में। देखिए दोस्तों, अगर कहीं भी मीडिया के थ्रू, सोशल मीडिया हो या किसी के थ्रू आपको ये न्यूज़ सुनने में आई है कि रिजल्ट आने वाली है, देखिए दोस्तों ये इन्फॉर्मेशन रॉन्ग नहीं है, मतलब कोई भी किसी तरीके से कोई बताता है तो एक अपना रिसोर्स के थ्रू ही बताता है, ऐसे ही नहीं बोल देता है। और देख लीजिए इसके रिगार्डिंग भी स्पष्टीकरण भी आयोग ने दे दिया है कि जून के प्रथम सप्ताह में आने वाली है। तो थोड़ा सा ये टिपिकल समय है, सो क्रॉस योर फिंगर्स दोस्तों, तब तक के लिए वेट कीजिए। जून के प्रथम सप्ताह में कहा जा रहा है तो, लेकिन देखिए दोस्तों आने का जो एग्जैक्ट डेट है कोई नहीं बता सकता है कि कोरोना काल की त्रासदी चल रही है, वहाँ पे स्टाफ्स की कमियाँ हैं और जिसकी वजह से है सो रिजल्ट तो लगभग लगभग तैयार है। अब देखिए, अब जो दिव्यांगजनों का जो जो चिकित्सा वाला जो चक्कर था वो सारा तब ख़त्म हुआ, बस फाइनल रिजल्ट बाकी है। अब जून के प्रथम सप्ताह में दिया गया है, तो फर्स्ट प्रथम सप्ताह में कहने का मतलब है सो ये हो सकता है कि उनतीस तारीख को है सो कुछ लोग भी बता रहे हैं तो, लेकिन जहाँ तक मेरा अपना अनुमान है कि ये एक से दो जून के बीच में आने की प्रबल संभावना बन रही है। ठीक है, अब देखिए किस डेट पे आती है, आ, तो वेट वेट करना है। फर्स्ट वीक में कहा जा रहा है, हालाँकि लगभग लगभग जहाँ तक मुझे पता चला है कि रिजल्ट तैयार है, कभी भी आ सकती है। तब तक के लिए परेशान नहीं होना दोस्तों, आराम से रहिए, रिजल्ट आना है, आएगा ही, बहुत जल्द आएगा। तो चलिए दोस्तों, अब हम लोग है सो बात कर लेते हैं आगे जो BSSC का जो 10+2 वाला जो रिजल्ट है अभी वो बाकी है उसके रिगार्डिंग भी। तो फिर देख सकते हैं दोस्तों, हम लोग जो है सो अभी ऑफिशियल वेबसाइट जो है बी BSSC के उस पर है और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि नोटिस बोर्ड पे चार पाँच दो हज़ार इक्कीस के बाद कोई नया अपडेट नहीं आया है, यानी लेटेस्ट अपडेट अभी तक का यही फ़िलहाल रहा। तो दोस्तों कहने का मतलब है तो ये जो आयोग भी है, एक तो कोरोना का जो समय चल रहा है, त्रासदी चल रही है और इसमें आयोग भी है एकदम से ठंडी हो गई है। उनको पता ही नहीं है कि रिज़ल्ट तैयार होना चाहिए, उनको ये पता ही नहीं है कि टाइपिंग का मतलब क्या स्पीड होगा, मतलब कुछ भी क्लेरिफिकेशन दें हम इसके रिगार्डिंग, या कब से टाइपिंग होगी या कब फाइनल रिज़ल्ट दिया जाना चाहिए, इसके रिगार्डिंग कोई तो क्लेरिफिकेशन देनी चाहिए। देखिए दोस्तों ये इतनी आसानी से नहीं देने वाले हैं दोस्तों, और इसके लिए दोस्तों आप लोगों को खुद से भी सजग होना पड़ेगा और खुद अपने हक के लिए लड़ना पड़ेगा। और इसके लिए करना क्या पड़ेगा आपको दोस्तों, आप चाहें तो ये जो हैशटैग है इस पे जाकर के इसको आप ट्रेंड में ला सकते हैं कि hashtag B S S C ten plus two final result. तो जिस प्रकार से सिक्सटी फोर्थ B P S C के लिए लोगों ने प्रेशर्स ग्रुप बनाए थे और साथ ही साथ ही सो ट्वीट किया था, उसी तरीके से आप लोगों को भी अपने फाइनल रिजल्ट के लिए करना पड़ेगा, तभी जाकर के आप लोगों का फाइनल रिजल्ट आ सकता है। अदरवाइज़ ये आयोग है सोई रहेगी, सरकार है सो सोई रहेगी, सरकार समय पर बदलते रहेंगे, आते रहेंगे, लेकिन आगे कुछ होने जाने को है नहीं। हालांकि सरकार बदली नहीं है, अभी तक नीतीश जी की सरकार है, उन्हीं की सरकार में ये वैकेंसी आई थी, टिल नाउ अभी भी बना हुआ है सेम की सेम स्थिति, जब तक कि चलता ही रहेगा ये। तो दोस्तों तो यही करना पड़ेगा दोस्तों, तब जाके कुछ आगे हो सकती है। और आयोग को भी इसके रिगार्डिंग क्लेरिफिकेशन देनी चाहिए, सरकार को भी कि हाँ, कि पहले तो बीच में सुनने को आ रहा था कि जल्दी से जल्दी रिजल्ट फाइनल किया जाना चाहिए, तो रिजल्ट फाइनल किया जाना चाहिए, क्योंकि अब देर नहीं, बहुत ज़्यादा देर हो चुकी है दोस्तों, क्योंकि सात से आठ साल बीत चुके हैं। सात से आठ साल एक बहुत लंबी अवधि होती है, कितने कि तो इसके इंतज़ार में शादी हो गई, शादी ब्याह होकर के बाल बच्चे भी हो गए हैं, ठीक है, तो एक बहुत लंबी अवधि हो गई। चलिए दोस्तों, तो इन्हीं जानकारी के साथ फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद।